हेलो फ्रेंड्स, मैं भारती आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ 32 साइज़ के according back neck blouse design, जिसको तैयार करेंगे हम यहाँ पे मेन फैब्रिक के साथ और इसके साथ मैंने लिया है अस्तर के फैब्रिक को। अस्तर हमारा कॉटन का रहेगा और सबसे पहले हम इसको अपनी ओर से फोल्ड करके लेंगे। मेजरमेंट जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं बिल्कुल इसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। और इस डिज़ाइन को हम बोट नेक पे तैयार कर रहे हैं और आप चाहें तो इसका मेज़रमेंट चेंज करके इस डिज़ाइन को तैयार कर सकते हैं। तो चलिए ब्लाउज़ को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ब्लाउज़ की लंबाई लेंगे। तो तैयार लेंथ हमारी थर्टीन इंच है, तो इसमें मैं वन इंच मैंने सिलाई मार्जिन का प्लस करके लिया है। टोटल लंबाई रखी है फोर्टीन इंच पे। इसके बाद हम यहाँ नीचे से एक लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। कपड़ा बिल्कुल हमारे इससे सीधा भी हो जाएगा और हमारी मार्किंग भी हो जाएगी। चलिए यहाँ से अब हम शोल्डर लेंगे। 32 साइज़ के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे बोट नेक को के अकॉर्डिंग डिज़ाइन को तैयार कर रहे हैं, तो जिसके लिए हम यहाँ पे शोल्डर रखेंगे साढ़े छः इंच पे और आर्मोल्स भी लेंगे साढ़े छः इंच पे। हाफ इंच एक हम बाहर की ओर से लाइन ड्रॉ करेंगे आर्मोल्स की गोलाई के लिए। इसके बाद आपको चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। अगर आप 32 साइज़ के अकॉर्डिंग तैयार कर रहे हैं तो यहाँ से आपको 8 इंच लेना है। दो इंच मैंने इसमें सिलाई मार्जिन को लिया है। इसके बाद हम कमर लेंगे। कमर है थर्टी इंच, तो इसका भी हम फोर्थ पार्ट लेंगे। यहाँ से साढ़े सात इंच, दो इंच मैंने इसमें सिलाई मार्जिन को रखा है। आप चाहे तो सिलाई मार्जिन डेढ़ इंच भी ले सकते हैं। और एक इंच मैंने एक्स्ट्रा रखा है जो कि बैक साइड में प्लेट्स लगाएंगे उसके लिए। तो चलिए अब हम बैक पार्ट को कट कर लेते हैं। तो ये देखिएगा, फिनिशिंग देते हुए हम बैक पार्ट को पहले अस्तर पर कटिंग कर लेंगे और इसे मेन फैब्रिक के साथ सेट कर लेंगे। तो मेन फैब्रिक पे मैंने इसको सेट कर लिया है और यहाँ से अब हम पेपर पेस्टिंग लेंगे। पेपर पेस्टिंग के साथ हम गले को सबसे पहले ड्रॉ करेंगे क्योंकि गले में हमको बेहतर फिनिशिंग चाहिए, तो इसके लिए हम पेपर पेस्टिंग यूज़ करेंगे। आप चाहे तो बकरम भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से हम गले की चौड़ाई लेंगे सबसे पहले, ये देखिएगा। तो ऊपर गले से मैंने इसकी चौड़ाई रखी है साढ़े तीन इंच पे और नीचे से मैंने रखी है फोर इंच पे। गले की लेंथ रखेंगे हम ग्यारह इंच पे। आप अब गले की लेंथ अपने ब्लाउज़ के अकॉर्डिंग ही लीजिएगा अगर आप बोट नेक पे तैयार कर रहे हैं तो। और यहाँ से अब हम लेंगे तीन इंच पे एक मार्किंग करेंगे जो कि छोटा बोट नेक हम तैयार करेंगे। इसकी मार्किंग आपको इस तरीके से कर कर गले को ड्रॉ कर लेना है। अब हम नीचे से डिज़ाइन को इस तरीके से तैयार कर लेते हैं। तो देखिएगा अच्छे तरीके से हम यहाँ पे गोलाई लगाएंगे, यहाँ तक ही हम रखेंगे और यहाँ से हम स्केल से इस पे इस तरीके से लाइन को ड्रॉ कर लेते हैं। तो लाइन को मैंने बना लिया है अच्छे तरीके से। अब हम बाहर की ओर से मार्किंग करेंगे। तो बाहर की ओर से हम एक इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं। एक एक इंच पे हम इसी तरीके से मार्किंग पहले बनाएंगे, इसके बाद हम मार्किंग को डार्क कर लेंगे।
तो ये देखिएगा, इस तरीके से पहले मार्किंग को आपको अच्छे तरीके से ड्रॉ करना है, इसके बाद इसकी कटिंग करनी है। ऊपर की ओर से हम एक इंच लेंगे, यहाँ पे एक मार्किंग लगाएँगे। ये देखिएगा, इससे क्या होगा, गले की चौड़ाई हमारी पेपर पेस्टिंग पे एक्स्ट्रा नहीं बढ़ेगी और ये अच्छे तरीके से सेट होगी। चलिए हम इसको कट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बाहर की ओर से कट करेंगे, इसके बाद हम अंदर गले की ओर से कट करेंगे। तो ये देखिएगा, फिनिशिंग देते हुए मैंने इसको कट कर लिया है। अब हम इसे मेन फैब्रिक के साथ तैयार करेंगे। तो सबसे पहले अस्तर को आपको सेट कर लेना है मेन फैब्रिक के साथ। इसके बाद हम कॉर्नर की सिलाई देकर अच्छे तरीके से इसको अटैच कर लेंगे। अटैच हो जाने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हमें बाहर की ओर से इसको निकाल लेना है। ये देखिएगा, अच्छे तरीके से आपको कट कर लेना है। इसके बाद हम बनाएंगे कमर पट्टी। तो कमर पट्टी हमें यहाँ पे अस्तर के फैब्रिक के साथ तैयार करना होता है। तो इसको तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे देखिए डेढ़ इंच की चौड़ाई में इस कपड़े को लिया था और इसे हम डबल फोल्ड करके नीचे से अटैच कर रहे हैं। एक सिलाई हम खोल कर लगाएंगे अस्तर पर। ये देखिएगा, ये फिनिशिंग की सिलाई रहेगी और यहाँ से हम देखिए दोबारा से अंदर की ओर फोल्ड करेंगे। फोल्ड लगाने के बाद आपको स्टिच लगा लेना है अच्छे तरीके से। तो सिलाई से इसे देखिए मैंने कंप्लीट कर लिया है, ये तैयार हो गया। अब हम गले को तैयार करेंगे। गले को तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है। ये देखिएगा, अस्तर के फैब्रिक को मैंने लिया है। इसको आप क्या करिएगा, सबसे पहले पेपर पेस्टिंग को आप सेट कर लीजिएगा, या तो फिर आप पे, पेपर पेस्टिंग को जो है ना प्रेस की मदद से भी आप चिपका सकते हैं। यहाँ पे मैंने पिन से इसको अच्छे तरीके से अटैच कर लिया है और अंदर गले से हम स्टिच लगाएंगे। स्टिच लगाने के बाद हम हाफ इंच बाहर की ओर से एक्स्ट्रा रखेंगे और जो इसमें बाकी का कपड़ा है हम कट कर लेंगे। पिन को निकाल लीजिएगा और जितना मैंने फोल्ड करने के लिए रखा है इसको हम यहाँ से फोल्ड इस तरीके से देंगे। तो हमारा जो कॉर्न वाला पार्ट है ना, आपको उस जगह पे क्या करना है, कट लगाना है। कट ज़रूर लगाइएगा ताकि आपको फोल्ड करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अच्छे तरीके से ये फोल्ड होगा बाहर की ओर से, इसमें फिनिशिंग भी अच्छी आएगी।
तो यहाँ से मैंने अच्छे तरीके से इसको अटैच कर लिया है। बीच सेंटर से हम इसको फोल्ड देंगे और यहाँ पे हम मार्किंग बनाएँगे, बीच सेंटर पॉइंट निकालेंगे। ये देखिएगा, छोटा सा हम कट भी लगा लेते हैं। इसी तरीके से हम मेन फैब्रिक के ऊपर भी मार्किंग बना लेंगे ताकि ये अच्छे तरीके से सेंटर पॉइंट से हमारा अटैच होगा। तो यहाँ से मैंने अच्छे तरीके से इसको मिला लिया सेंटर पॉइंट से। इसके बाद हम यहाँ पे इसको पिन से अटैच कर लेते हैं। ये देखिएगा, पिन से इसको मैंने अटैच कर लिया है और अब हम यहाँ पे गले के ऊपर स्टिच लगाएंगे। तो अंदर गले से आपको इस तरीके से स्टिच देना है। यहाँ पे देखिए पेपर पेस्टिंग पे ये हमारी सिलाई नहीं रहेगी, बिल्कुल इसमें कॉर्नर की सिलाई लगाते हुए हम अच्छे तरीके से स्टिच देंगे। तो इस तरीके से आपको गले को तैयार कर लेना है। इसके बाद जो इसके अंदर से एक्स्ट्रा कपड़ा है आपको कट कर लेना है। तो सिलाई मार्जिन मैंने यहाँ पे हाफ इंच रखा है और इसके बाद इसको हम कट कर लेंगे। अंदर गले से आपको छोटा छोटा कट बनाना है ताकि हम इसे जब फोल्ड करें तो ये इजीली हमारा फोल्ड हो जाए और इसमें फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। तो यहाँ से हम कोन वाले पार्ट को पहले अच्छे तरीके से ये निकाल लेंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर स्टिच लगाएंगे। तो स्टिच आपको वन पेयर मार्जिन रखते हुए लगाना है या फिर आप कॉर्नर की भी सिलाई इसमें दे सकते हैं। तो ये देखिएगा, यहाँ तक हमारी सिलाई से इसको कंप्लीट कर लिए हैं हम। और अब हम यहाँ पे बैक साइड में प्लेट्स भी बना लेंगे। तो सबसे पहले आप इसको फोल्ड लगा लीजिएगा और इसका सेंटर पॉइंट मार्किंग बनाकर इसके बाद आपको हाफ से फोल्ड लगाकर यहाँ पे हम बैक साइड में प्लेट्स लगाएंगे। दोनों ही साइड से हम एक एक इंच का प्लेट्स लगाएंगे। ये देखिएगा, तो बैक पार्ट हमारा तैयार हो गया है और इसके साथ अब हम डिज़ाइन को तैयार करेंगे। तो डिज़ाइन को तैयार करने के लिए मैंने इसमें कॉन्ट्रास्ट कलर की फैब्रिक ले रही हूँ, ये देखिएगा। और इसकी चौड़ाई मैंने दो इंच तक रखी है। फोल्ड आपको कुछ इस प्रकार से देना है। फोल्ड देकर आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टिच देना है। तो ये देखिएगा, पूरी तरीके से ये जॉइंट हो चुका है और अब हम इसको पीसेस में कट करेंगे। तो करीबन आप दो इंच या ढाई इंच की चौड़ाई में इसको कट कीजिएगा। इसके बाद इस पीसेस को हम जहाँ तक जॉइंट करेंगे तो ब्लाउज में हम पहले वहाँ तक मार्किंग कर लेते हैं। इसके बाद इस पीसेस को क्या करना आपको लेना है, लुप्स हम बना लेंगे इसको फोल्ड देकर और मार्किंग के अनुसार हम वहाँ से ही स्टार्ट करेंगे।
ये देखिएगा तो इसको फोल्ड देकर हम इस तरीके से अंदर की ओर लेंगे और स्टिच लगाएँगे। अच्छे तरीके से इसको हम ज्वाइंट कर लेते हैं। तो सभी पीसेस हम इसी तरीके से यहाँ तक ज्वाइंट कर लिए हैं, ये देखिएगा। और यहाँ से अब हम डिज़ाइन को दोबारा से बनाएँगे, ये देखिएगा। तो ये चार इंच में मैंने कपड़े की चौड़ाई ली है, ये हमारा मेन फैब्रिक का कपड़ा है और इसके साथ मैंने लिया है कॉन्ट्रास्ट कलर की फैब्रिक को। इस तरीके से हम ट्रायंगल का शेप देंगे और इसे नीचे से अटैच कर लेंगे। ये देखिएगा, यहाँ से मैंने इसमें अटैच कर लिया है और मैंने यहाँ पे करीबन देखिए मेन फैब्रिक से चार पीसेस तैयार किए हैं और कॉन्ट्रास्ट कलर के फैब्रिक से तीन पीसेस को तैयार किए हैं। और इस तरीके से आपको सेट कर लेना है। बीच सेंटर करते हुए हम स्टिच लगा लेंगे। ये देखिएगा, पूरी तरीके से ये ज्वाइंट हो चुका है। और यहाँ से अब हम क्या करेंगे, ये देखिए इसको ऊपर की ओर से हम सेट कर लेते हैं। अच्छे तरीके से सेट कर लेंगे और यहाँ से हम पिन से भी पहले इसको अटैच कर लेते हैं ताकि ये पूरी तरीके से फिक्स रहे। फिक्स करने के बाद आपको यहाँ से पहले ज्वाइंट करना है। ये देखिएगा, यहाँ से मैंने ज्वाइंट कर लिया है और अब हम साइड की सिलाई लगाकर इसको अटैच करेंगे। दूसरे साइड से भी हम इसी तरीके से पिन को निकाल लेंगे और यहाँ से भी हम इसको ज्वाइंट कर लेते हैं। तो ये ज्वाइंट हो चुका है और इसको हम थोड़ा और डेकोरेट कर लेते हैं। तो इसके साथ मैं ले रही हूँ लेस और यहाँ पे यूज़ करूँगी इस तरीके से। तो ये देखिएगा, ये हमारा सिल्वर कलर का लेस है। तो इसमें हम इस तरीके से ही सेट कर रहे हैं। आप अपने ब्लाउज़ के अकॉर्डिंग लेस को यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ से हम पूरे गले पे इसको अच्छे तरीके से अटैच कर लेंगे और ये डिज़ाइन हो जाएगा हमारा कंप्लीट। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आए। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।